नमस्कार भैया, आज का वीडियो है pre out port के बारे में कि भैया pre out port क्या होता है। अब यहाँ पर आप देख रहे हो कि सब चीज़ें मैंने उल्टी रखी हुई हैं। <laughs> मतलब कि ये मेरा एक Amplifier है जो मैंने खुद ही बनाया था, उसका ये पीछे का पोर्शन आपको दिख रहा है और ये फोसी ऑडियो का MC351 जो है हमारा, ये इसका पीछे का दिख रहा है, जो भी इसका कनेक्शंस के लिए जो पोर्ट वगैरह दिए गए और पोर्ट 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 तो इसी में दिया गया है। <laughs> बहुत सारे पोर्ट होते हैं, जो जिस पोर्ट के बारे में आज हम बात कर रहे हैं pre out port, वो इसी में दिया गया है, तो इसलिए ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछा कि सर pre out port से और क्या-क्या कर सकते हैं, SUBWOOFER कितने लगा सकते हैं, क्या-क्या, सब कुछ कवर करने वाला हूँ। पहले ये तो बता दूँ कि ये जो SUBWOOFER रखा है इसके पीछे की दुनिया क्या है। <laughs> तो बेसिकली ये SUBWOOFER जो है ये स्टूडियो मॉनिटर्स के हिसाब से डिज़ाइन SUBWOOFER है। तो यहाँ पर जो कनेक्टिविटी पोर्ट्स जो इसमें दिए गए, जो कनेक्टिविटी ऑप्शंस, उसमें हमको बैलेंस्ड इनपुट के लिए XLR वगैरह दिया गया है। तो वो एक अलग दुनिया है। हर कोई जो घर के लिए active subwoofers वगैरह खरीदते हैं वो इस तरीके के SUBWOOFER नहीं खरीदते हैं। मैंने ये क्यों खरीदा इसके ऊपर ऑलरेडी बहुत वीडियोस में बना चुका हूँ इस SUBWOOFER के ऊपर। इसके इनफैक्ट इसके जो ये कनेक्शन हैं वो कैसे करते हैं उसके ऊपर भी पूरा फुल डिटेल्ड वीडियो बनाया हुआ है, वो भी आप चाहो तो देख लेना, वहाँ से भी आपको बहुत आइडिया लग जाएगा कि आज के वीडियो को देखने के बाद अगर आपके पास भी ऐसा कोई SUBWOOFER है या सेम SUBWOOFER आप प्लान कर रहे हो खरीदने का, तो अगर आपको वहाँ पर कनेक्शंस करने होंगे तो वो आपके लिए और आसान हो जाएगा। वो वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगा। भैया मैं वीडियो के शुरुआत में ही अगर मैं दूसरे वीडियो का रेफरेंस देने लगूंगा तो आप लोग कहोगे कि भैया तुम यार कहानी तो बहुत लंबी लंबी खींचने लग जाते हो, ये नहीं कि जो मुद्दे की बात है उसको बता दो। तो ठीक है, <laughs> मुद्दे की बात पर आ जाते हैं। तो यहाँ पर इसका जो pre out port Fosi audio का जो MC351 ये Amplifier है, लाजवाब Amplifier है भैया। इसका वीडियो देख लेना जो मैंने इसका रिव्यू किया है, उसके बाद से अब तक मैं इसे सुन रहा हूँ। मैंने अलग अलग स्पीकर्स पे इसको काफ़ी दिन टेस्ट किया है, रोज़ मैं अपने जितने भी मेरे स्पीकर्स हैं उन सब पे थोड़ा थोड़ा ट्राई करता हूँ किस पे कैसा आवाज़ आ रहा है। मतलब सब पे मेलोडी, मेलोडी जिसे बोलते हैं ना, क्लास डी एम्पलीफायर्स की दुनिया में एक्चुअली ये काफ़ी मेलोडियस साउंड प्रोड्यूस करने में मैं इसको बोलूँगा कि स्वीट साउंड, प्यारी साउंड, मधुर साउंड। आ हा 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 भैया बस लगा कर गाने सुनो, एंजॉय करो, कोई ताम झाम नहीं, कुछ नहीं कि ये कर लूँ तो ये हो जाए, वो कर लूँ तो ये हो जाए, कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं भैया, बस गाने प्ले करो और खो जाओ अपनी दुनिया में। <laughs> ये बात तो मैं मानता हूँ कि फोसी ऑडियो ने ये जो कमाल की चीज़ बना दी MC351, मुझे तो ये वाकई में इस प्राइस रेंज के हिसाब से मुझे तो ये काफ़ी अच्छा लगा। अच्छा, अभी ये यहाँ रखने का मतलब क्या और ये यहाँ क्या रखने का मतलब है, तो बेसिकली pre out port जो इसमें दिया गया है, यहां पर हम लगाएंगे ये केबल।
अब ये केबल क्या चीज़ है? ये केबल कुछ नहीं, बहुत सिंपल। अगर कई बार अगर आप लोगों ने अपने मोबाइल फ़ोन्स को कनेक्ट करने के लिए कोई इस तरीके की केबल ली हो 3.5 पॉइंट mm टू आर सी ए, ये मेरे पास अमेजन बेसिक्स की केबल है। मेरे पास और भी बहुत सारे ब्रांड्स की इस तरीके की केबल्स हैं। मैं ट्राई करता रहता हूँ, टेस्ट करता रहता हूँ कि कौन सी केबल अच्छी है। जेन्युइनली ये केबल मुझे अच्छी लगी, इसीलिए मैंने ये हाथ में ली। और भी दूसरे ब्रांड्स की हैं लेकिन वो महंगी आती हैं और काम भी वो इक्वली ही इतना ही अच्छा करती हैं। तो मुझे लगा कि ये अमेजन बेसिक्स की अगर आप केबल लोगे तो ये आ, सही प्राइस में सही क्वालिटी की चीज़ आपको मिल जाएगी। तो अब इसको करना क्या है कि भैया जो Amplifier हो कोई हमारा एक्सटर्नल, कोई भी Amplifier जिसमें कि आरसीए इनपुट दिया गया हो, जैसे कि इसमें यहाँ पे आरसीए इनपुट दिया गया, तो उसमें अगर हमें कनेक्ट करना हो और फुल रेंज स्पीकर्स दो और चलाने हो, जैसे कि मान लीजिए इसके साथ तो हमने ऑलरेडी दो स्पीकर कनेक्ट किए हुए थे, मगर हमको वही साउंड जो हम सुन रहे हैं उसको और इन्हेंस करना है और सिमिलर स्पीकर्स ऐड करने दो, तो हमने क्या किया, एक और Amplifier लिया और उसमें इसका कनेक्शन कर दिया, तो हमको वहां पर फुल रेंज मिलेगी। वहां पे फुल रेंज, फुल रेंज क्या होती है, जहां पर कि धमधम, चिक चिक, वोकल सब कुछ इस Amplifier से निकलेगा और आपके इस तरह के किसी भी Amplifier में आप जो भी यूज़ करना चाहो उसमें जाएगा। और वहां से जो स्पीकर्स आप कनेक्ट करोगे फुल रेंज वाले, वहां पर आप जब अपने इस Amplifier की साउंड को कम या ज़्यादा करने का अगर उसमें ऑप्शन हो तो उससे बाकी के जो दो स्पीकर्स हैं फुल रेंज स्पीकर्स, उनको आप कंट्रोल कर सकते हो। अब भैया आती है बात SubWoofer की कि ये हमने यहाँ क्यों रखा है। तो भैया यही सेम केबल, यही केबल का जो आरसीए है, इससे इस SubWoofer में कैसे कनेक्शन करते हैं वो मैंने बता ही दिया। जब वीडियो आप देख लोगे तो वहां से आपको आइडिया लग जाएगा किस तरीके से कनेक्शन कर सकते हैं। जनरली जो दूसरे तरीके के active subwoofers आते हैं उसमें भी आरसीए फीमेल इनपुट होता है, जैसा कि इस Amplifier में यहाँ पे आप देख सकते हो कि दिया गया है। तो बिल्कुल सेम उसी तरीके का आपको, आपके पास अगर कोई ऐसा active subwoofer है या आप कोई और active subwoofer प्लान कर रहे हो जो कि आपके घर के लिए आप लेना चाह रहे हो, तो वहां पर आपको ज्यादा से ज्यादा चांसेस यही है कि आपको फीमेल जो है आरसीए का मिलेगा और वहां पर आप उसे आसानी से कनेक्ट कर पाओगे। तो ये तो बात हो गई कि pre out से अगर हमने SubWoofer में दिया है तो SubWoofer में फुल रेंज जा रही है। तो भैया इसमें तो SubWoofer के कंट्रोल करने का कोई ऑप्शन ऑप्शन ऐसा तो है ही नहीं कि जो हम उसको नॉब वॉब को घुमा लें तो उधर से बेस वेस कम ज़्यादा हो जाए। तो हाँ, यहाँ पर इस Amplifier में आपको फुल रेंज आउटपुट मिलता है। ये सबसे ज़्यादा अच्छी बात है। क्यों? क्योंकि फुल रेंज आउटपुट को जो active subwoofer आप कोई भी लोगे तो उस active subwoofer में आपको एक नॉब दी गई होगी, जैसे कि यहाँ पर इसमें मेरा तो वॉल्यूम कंट्रोल है और फ्रीक्वेंसी एडजस्ट करने का एक छोटा सा कनेक्शन है, बट जनरली वहां पर दिया रहता है। आप उसको नॉब को घुमा करके आपको कौन से इस पर रखना है, जैसे कि यहाँ पर ये वॉल्यूम का नॉब दिया है ना, सेम इसी तरह से आपके पास वहां पर ऑप्शन होगा active subwoofer में जहां पर कि आप फ्रीक्वेंसीज को चेंज कर सकते हो। तो आप SubWoofer से उन फ्रीक्वेंसीज को चेंज करो, जैसे कि इसमें से अब दो निकल रहे हैं, दो, तो आपके पास अगर एक SubWoofer है तो एक आप SubWoofer में लगा सकते हो दूसरा दूसरे SubWOOFER में लगा सकते हो, यानी कि अगर आपने दूसरा active subwoofer लेने का प्लान किया हुआ है तो अब बारी आ गई है इस Amplifier को लेने के बाद कि भैया अब दूसरा active subwoofer भी आप ले सकते हो। तो अब क्या होगा, आपके पास दो active subwoofer हो जाएंगे और दो active subwoofer के होने से क्या होता है, बेस बहुत ही बढ़िया, बहुत ही मधुर, बहुत ही वाला लगता है हमारे को, फील देता है। कैसे मैं उस चीज़ को समझाऊं कि मुंह से बोल करके कि आ, उसका जो आभास होता है वो कितना ज़बरदस्त होता है। देखो, अगर आपने अभी तक active subwoofer नहीं लिया है तो active subwoofer वो लेना जो बहुत इजीली मार्केट में अवेलेबल हो और काफ़ी टाइम से आ रहा हो और उसका सेम मॉडल जो है आपको दूसरा एक और मिल जाए। ऐसा नहीं है कि आप कोई दूसरा ब्रांड का दूसरा मॉडल नहीं ले सकते, लेना चाहो आप दो अलग अलग SubWOOFER भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। बट जनरली अगर कहने के लिए, मैं समझाने के लिए बात बोलूं तो एक जैसा ये SubWOOFER है तो इसमें जब मैं सेम करंट दे रहा हूं, एक लेफ्ट चैनल का इधर, राइट चैनल का इधर, तो यहां से इक्वली जा रहा है, मतलब ऑलमोस्ट दो वोल्ट का, दो या दो वोल्ट से थोड़ा और थोड़ा अधिक करंट यहाँ से निकलता है Pre Out Port से, तो वहां से ये निकल करके इस केबल से जाएगा। जितना करंट इसमें जा रहा है उतना ही दूसरे में गया, तो इक्वल अगर हमने सेटिंग्स रखी है, वॉल्यूम मान लीजिए नॉब बीच में रखी है हमने इसकी, और दूसरा जो हमने active subwoofer लिया उसकी भी बीच में रखी है, तो क्या होगा, एकदम सेम उतनी साइज का SubWOOFER, उसी साइज की मैग्नेट, उसी साइज का सर्किट, उसी साइज का पूरा design, same to same sound दो जगह से निकलेगी। तो वो एकदम एक तरीके से ऐसा होगा कि वो, यही तो पॉइंट है कि मैं ये समझा नहीं पाऊंगा कि मैं कैसे बताऊं कि वो जो जो वो फील होगा, वो एक फिल्म है हमारी जो डायनासोर्स के ऊपर आई हुई है, जुरासिक पार्क करके, अगर आपने देखी हो तो जब डायनासोर का जब जो धरती पे जब कदम पड़ता है तुम, तो जो वो जो तुम जो विजुअल में हल्का सा वो फील आता है ना कि कांच ग्लास हिल रहे हैं, धरती सी हिल रही है, हल्का सा वाइब्रेशन हो रहा है, स्क्रीन पे ऐसा फील आता है। बट अगर SubWOOFER वगैरह नहीं लगे होते तो वो उतना अच्छा वो इम्पैक्ट नहीं आता। लेकिन अगर दो active subwoofer सेम वही एकदम, और हमने बिल्कुल सही प्लेसमेंट किया घर में, वो वैसे रख दिए, तो क्या होगा वहाँ पे, जब वो धरती का जो वो हिलने का जो विजुअल दिखाई देगा ना, हिलता हुआ तुम, तो हमें वो सुनाई भी देगा और वो फील भी होगा कि सपोज कि भूकंप आ गया घर के अंदर <laughs> तो वहाँ पर आप घबरा मत जाना कि घर में अरे भूकंप आ गया क्या वाकई में <laughs> क्योंकि जब इस तरीके का हम सेटअप करते हैं दो SubWOOFER के साथ, तो वहाँ पर एक्चुअली वाइब्रेशंस बहुत ज़्यादा फील होती हैं। उसका ये मतलब नहीं होता कि बेस बढ़ गया, नहीं, अगर सही तरीके से लेवलिंग करके सब कुछ किया जाए ना, तो वो जो वाइब्रेशंस की मैं बात कर रहा हूँ ना, बहुत ही बढ़िया बढ़िया एकदम बढ़िया, मतलब सच में बहुत बढ़िया। मतलब मैं जिस दिन फर्स्ट टाइम एक एक्सपेरिमेंट कर रहा था अपने ही किसी वीडियो में, वहाँ पे दो SubWOOFER लगाए थे, वो पहला टाइम था कि मैंने सिर्फ ऐसे ही ट्राई करने के लिए, ऐसे एक्सपेरिमेंट के लिए मैंने लगा लिए थे। मैं चलो देखता हूँ कि क्या होगा, आप लोग के लिए भी वो वीडियो में और वो जेन्युइनली वीडियो के रिकॉर्ड करते हैं मैंने उसका इतना गजब का एक्सपीरियंस लिया था, जबकि वो तो कोई बहुत ही साधारण सा SubWoofer है, वो भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा कि मैं किस वीडियो के बारे में बात कर रहा हूँ। उसमें मैंने SubWOOFER के प्लेसमेंट के बारे में भी जानकारी दी है, वो वीडियो भी आप देख लेना। बहरहाल यहाँ पर जो मुद्दा है कि pre out पे कैसे लगाते हैं, तो अभी मैं आपको लगा करके दिखा देता हूँ। तो अभी मैं इसको यहाँ पे लगा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर ये pre out लिखा है, इसको हमने यहाँ पर ये पिन को डाल दिया अंदर, और ये हमको अभी इसके यहाँ पे दे देना है, एक आरसीए इधर दे देना है। हमारा सिल्वर वाला है इसमें तो वो हमने इधर दे दिया, और जो रेड वाला है वो मैंने इधर दे दिया। तो ये मेरे राइट चैनल का हो गया, ये मेरे लेफ्ट चैनल का हो गया। तो अभी यहाँ पर ये कनेक्शन करने से जब मैं अपने स्पीकर्स को कनेक्ट करूँगा, देखिए केबल स्पीकर्स को कनेक्ट करने के लिए इस तरीके के जो ये कनेक्टर होते हैं, इसमें भी वही कनेक्टर दिए हैं, छोटे हैं ये थोड़े बड़े हैं। इसमें जो रेड वाला है उसमें रेड वाली स्पीकर केबल आप लगाना ऐसे, और ये ही यहाँ लगा दो, उसका ब्लैक वाला जो है वो भी हो गया, और इसे घुमा के टाइट कर दो। तो इस तरीके से ये कनेक्शन हो गए। और ये जो इसकी दूसरे सिरे की है, ये आप अपने स्पीकर में कनेक्ट कर सकते हैं। ये बेसिकली स्पीकर के कनेक्शंस मैं सिर्फ बता रहा हूँ, ये टॉपिक इससे कोई जुड़ा हुआ नहीं है। वैसे देखा जाए तो सब चीज़ें आपस में जुड़ी हुई हैं, बट आज का टॉपिक जो है वो pre out port से कनेक्शन कैसे करते हैं, तो वो इस तरह से करते हैं। Pre out port यहाँ क्यों दिया गया है? ये कॉम्पैक्ट एम्पलीफायर्स हैं, छोटे एम्पलीफायर्स हैं, और छोटे होने के बावजूद ये काफ़ी पावरफुल एम्पलीफायर्स हैं। तो यहाँ पर कुछ लिमिटेशंस भी आ जाती हैं छोटा डिज़ाइन बनाने के लिए। तो अगर आप देखो तो यहाँ पर आरसीए का इनपुट दिया गया है। सेम इसमें दो ही पिन और आरसीए की यहाँ पर दे सकते थे जो कि आउटपुट के लिए होती, बट उन्होंने वो ना देते हुए यहाँ पर आपको ये वाला जो है pre out port दे दिया, जहाँ पे कि 3.5 mm का जैक दे दिया, जिसमें कि हम ये 3.5 mm वाली पिन लगाएंगे तो वहां से हम कनेक्शन दे सकते हैं। और Fosi Audio का MC351 जो है, इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि pre out का जो कंट्रोल है वो हमारे वॉल्यूम के नॉब को घुमाने से, इसका जो वॉल्यूम नॉब है उसको घुमाने से भी हम अपने Amplifier का वॉल्यूम कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो मतलब अपने Amplifier का वॉल्यूम हमने एक डिसेंट लेवल पे करके पहले से रखा हुआ है, जो अगर उसमें वॉल्यूम नॉब दी गई है तो खैर पावर Amplifier की तरह बिल्ड किया, इसमें नहीं है नॉब, तो मेरे लिए तो यहाँ से मैं जो भी घुमाऊंगा उसका कंट्रोल यहाँ पर भी हो रहा होगा और इसके जो होंगे उसमें भी हो ही रहा होगा। तो बहुत सारे टॉपिक्स है, मैं कहाँ कहाँ तक कवर करूँ। <laughs> बहरहाल तो यहाँ पर जो वॉल्यूम का कंट्रोल है उसको घुमाएंगे तो क्या होगा, इसके साथ जो स्पीकर कनेक्टेड है वो तो चलेंगे ही चलेंगे, उनका वॉल्यूम कम ज़्यादा होएगा ही होएगा। साथ ही जो इस Amplifier के साथ हमने ये स्पीकर सपोज कनेक्ट किया तो इस स्पीकर का भी वॉल्यूम हम जब यहाँ से कम ज़्यादा घुमाएंगे तो वो भी कम ज़्यादा हो रहा होगा। वैसे तो ये वीडियो बहुत ही छोटा सा था कि pre out port होता है 3.5 mm जैक वाला, वहाँ पे पिन लगा दो, काम खत्म। लेकिन मुझे लगता है कि किसी भी चीज़ को ऐसे ही सिर्फ बता दो कि ये लगा दिए हो गया, उतने से नहीं होता, उसके आगे की दुनिया उसके पीछे की दुनिया भी समझानी थोड़ी मुझे लगता है कि ज़रूरी है। यहाँ पर यह समझना ज़रूरी था कि सिर्फ एक केबल लगा देने से ही कनेक्शन हो गया ऐसा नहीं होता है, पूरा सेटअप पूरा होना चाहिए। मतलब आपके पास क्या चीज़ें आप कनेक्ट कर सकते हो, जैसे कि मैंने बताया कि Amplifier कनेक्ट कर सकते हो, दो active subwoofer कनेक्ट कर सकते हो, एक्टिव स्पीकर्स कनेक्ट कर सकते हो भाई इसके साथ। मैं बहुत सारे लोगों को एडिफायर के एक्टिव स्पीकर्स के बारे में भी बोलता हूँ, भी अच्छे हैं, वो भी लेना चाहें तो ले सकते हैं। तो वहाँ पर भी आप इससे कनेक्ट कर सकते हो। तो लेफ्ट चैनल के लिए ये, राइट चैनल के लिए ये। तो जब यहाँ से वॉल्यूम कंट्रोल करोगे तो इसके साथ जो पैसिव स्पीकर्स कनेक्ट किए होंगे वो तो बजेंगे ही बजेंगे, और आपके जो एक्टिव स्पीकर आपने लेंगे लिए होंगे अगर, तो वो भी बजेंगे। बहुत ज़्यादा चीज़ें एक ही वीडियो में मैं बता देता हूँ, तो इसलिए वीडियो बहुत लंबा हो जाता है। और आजकल बहुत लोग मुझसे वाकई में बड़े नाराज़ हैं, कहते हैं कि सर आपकी जो बात करना है उसके बीच में आप जो पॉजेज़ लेते हो वो सब नहीं लोगे तो वीडियो थोड़ा जल्दी जल्दी चलेगा और जल्दी हम लोग को जल्दी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। भैया देखो, मेरा पिच यही है, मेरे पास जो नॉलेज है मैं उसको अपने तरीके से दे रहा हूँ और जितने ज़्यादा आसान शब्दों में बताने के लिए मैं कोशिश करता हूँ, तो इसलिए मुझे पॉज लेना पड़ता है। अगर मैं बिना पॉज लिए जल्दी जल्दी बोलूँगा तो शायद 80-90% लोगों को बात ही नहीं समझ में आएगी, क्योंकि साउंड की दुनिया की चीज़ें हैं ऐसी कि जिनको समझने के लिए एक ही बात को जब तक 3-4 बार अलग-अलग तरह से नहीं बताया जाए तब तक वो बात सही तरीके से समझ में नहीं आती है। घुमा फिरा करके वापस वही क्वेश्चन आ जाता है कि सर कितने वॉट्स के स्पीकर लूँ और कितने वॉट्स का Amplifier लूँ, कितने वॉट का सिस्टम मेरा होगा कि मुझे एक बढ़िया बेस मिलेगा, कितने वॉट का मेरा स्पीकर होगा कि मुझे एक बढ़िया ट्रैवल मिलेगी, या कुछ भी, सब कुछ वॉट्स पे ही घुमा करके लोग मुझसे क्वेश्चन पूछने लगते हैं। जबकि मैं वॉटेज के ऊपर इतने ज़्यादा वीडियोस बना चुका हूँ, हर किसी को मैं सिमिलर वीडियोज़ ही रिकमेंड करता रहता हूँ, अरे सर आप ये वीडियो देख लो, आप ये वीडियो देख लो। समझ रहा हूँ मैं कि लोगों को एक्चुअली समझ ही नहीं आ रहा है, तो अभी मैं कैसे समझाऊँ, मुझे खुद मैं वो रास्ते ढूंढ रहा हूँ, तो इसलिए मैं एक चीज़ के साथ दो चार चीज़ें कनेक्ट करके बताने की कोशिश करता हूँ। अभी यहाँ वॉटेज का कुछ लेना देना नहीं है, वॉटेज की बात है ये भी चलो कवर ही कर लेता हूँ। ये जो यहाँ से ये जो निकल रहा है ना, जो इसका करंट जो निकल रहा है, इसका Amplifier वॉटेज से कोई लेना देना नहीं है। आपका Amplifier जो है वो आप 500 वॉट का है तो भी आप इसको लगा सकते हो, आपका subwoofer 300 वॉट का है तो भी लगा सकते हो, आपका subwoofer 1000 वॉट्स का है तो भी आप इसे लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ये प्री Amplifier स्टेज है, तो प्री Amplifier, Amplifier का वॉटेज की बात होती है। प्री Amplifier जो होता है वहां पर Amplifier के वॉटेज से कोई लेना देना नहीं होता। तो ये Amplifier का वॉटेज जितना भी है, 600 650 टोटल वॉटेज, उससे इस Amplifier के वॉटेज से ये मैच हो रहा है कि नहीं, कोई लेना देना नहीं है। ये Amplifier 50 वॉट का भी हो तो भी बजेगा, कोई इस पर कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि यहां से करंट pre out निकल गया, बाहर निकल गया प्री आउटपुट। अब उसे आप कहीं पे भी लगाओ, वहां पर वो बूस्ट होगा, वहां पर वो एम्पलीफाई होगा। तो इस तरह से कितने भी वोल्टेज का आप इसके साथ Amplifier लगा लो, इसको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, और आपका जो Amplifier होगा उसको भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो प्रॉब्लम नहीं होगी कितने भी वोल्टेज की कोई भी चीज़ आप उसमें कनेक्ट करो। और ये सिर्फ फोसी ऑडियो का M C three five one amplifier ही जो pre out है, ऐसा नहीं है कि ये मैं इसी के बारे में बोल रहा हूँ। फोसी ऑडियो के और भी बहुत सारे इसी तरीके के कॉम्पैक्ट एम्पलीफायर्स आते हैं जहां पर कि pre out का Port दिया गया आपको मिल जाएगा। वहां पे बिल्कुल सेम इसी तरीके से कनेक्शन करना है, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि वहां क्या हो रहा है मैंने बताया ना, दो, दो वोल्ट के आसपास का करंट बाहर निकल रहा है, तो वो बाहर निकल रहा है और three point five M M jack वाली जो केबल है इससे आप कनेक्ट करके आसानी से सुन सकते हो। इस वीडियो को इससे ज़्यादा लंबा खींचना थोड़ा सा आप लोगों के लिए भी हो जाएगा कि यार कितना बोलेगा। <laughs> तो मैं अब थोड़ा सा अपना बोलना बंद करने के लिए आप लोग से एक रिक्वेस्ट करूँगा कि यदि आप लोगों के मन में कोई भी सवाल चल रहा हो इससे रिलेटेड या किसी भी चीज़ से रिलेटेड, साउंड की दुनिया से रिलेटेड, वीडियो की दुनिया से रिलेटेड, टीवी की दुनिया से रिलेटेड, किसी भी तरीके का कोई भी टेक्नोलॉजी से जुड़ा क्वेश्चन आपके मन में हो, वो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और यदि आप लोगों को इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिल गया हो और आपको वो बात पसंद आ गई हो तो लाइक का जो बटन होता है उसे ज़रूर दबा दीजिएगा। और बिल्कुल बहुत सारे लोगों को मेरे वीडियोस पे मेरा बात करने का तरीका या मेरा जो भी मैं क्रिएटिव चीज़ें करता रहता हूँ वो पसंद नहीं आती हैं, तो वो लोग चाहें तो डिसलाइक का बटन भी दिया गया है, यूट्यूब ने दिया है, आप उसको डिसलाइक करो और मुझे बताओ भी कि हाँ भैया ये प्रॉब्लम है, हमको ये चीज़ अच्छी नहीं लगती। जैसे लोगों ने कहा तो मुझे समझ में आया, तो मैं उसका जवाब तो दे रहा हूँ एटलीस्ट कि हाँ भाई मेरी ये चीज़ है कि मैं समझाना चाहता हूँ, एकदम डेप्थ में जाके डिटेल में जाकर के चीज़ों को कवर करना चाहता हूँ, इसलिए मैं थोड़ा रुक के पॉज ले के आराम आराम से बताने की कोशिश करता हूँ, जिससे कि जब आप उसे सुनो तो आपको समझ में आए। और अगर समझ में ही नहीं आएगा तो मेरा वीडियो बनाने का फ़ायदा क्या है? कोई फ़ायदा नहीं है। <laughs> फ़िलहाल बातें हो गई बहुत ज़्यादा। फ़िलहाल मैं आप लोग से आज्ञा लेना चाहूँगा। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।